20 मार्च विश्व गौरैया दिवस के रूप में मनाया जाता है। पता नहीं आज वो कहाँ खो गई, जिसे बचपन में अक्सर नीले आसमान में झुंड के रूप में उड़ते देखते थे। घर आंगन में फुदकने वाली वो नन्ही चिड़िया की आवाज़ अब शायद ही किसी को सुनाई देती है। मीठी आवाज़ के साथ दिल को सुकून देने वाली इस चिड़िया का नाम गौरैया है। घरेलू गौरैया पासर डोमेस्टिकस के नाम से जानी जाती है। एशिया और यूरोप में इनकी संख्या सबसे अधिक हुआ करती थी। हम इन्हें देख पा रहे हैं आज, लेकिन हमारी अगली पीढ़ी क्या इन्हें देख पाएगी या इनके बारे में केवल गूगल में या कहानियों में ही सुन पाएगी। अधिकांश शहरों में उड़ान भरने वाली यह चिड़िया आज बहुत देशों से विलुप्त हो गई है और जो जहाँ बची भी है वहाँ भी यह दुर्लभ सी हो गई है। यदि देखा जाए तो गौरैया एक बहुत छोटा पक्षी है, जिसका वज़न 25 से 40 ग्राम और लंबाई 15 से 18 सेंटीमीटर होती है। सामान्यतः 38 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से उड़ने वाले इस पक्षी को 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से भी उड़ते हुए देखा गया है। नर गौरैया की गर्दन पर काली पट्टी व पीठ का रंग तंबाकू जैसा होता है, जबकि मादा की पीठ पर पट्टी भूरे रंग की होती है। इनका जीवन सरल होता है और घर बनाने की जिम्मेदारी नर की होती है व बच्चों की जिम्मेदारी मादा की होती है। मादा हर साल चार से पाँच अंडे देती हैं, जिनमें से बारह से पंद्रह दिन बाद बच्चों का जन्म होता है। लेकिन अधिकांश बच्चे मनुष्य की भेंट चढ़ जाते हैं। इनमें एक महत्वपूर्ण क्षमता होती है। यह आकाश में उड़ने के साथ साथ पानी के भीतर तैरने की क्षमता भी रखते हैं। मनुष्यों से नज़दीकी इनके विनाश का कारण बनी है। फसलों के बीज खाने की आदत से फसलों को होने वाले बड़े नुकसान को रोकने के लिए कीटनाशक का प्रयोग होने लगा, जिसका असर इन चिड़ियों पर भी पड़ा। गौरैया छोटे पेड़ों या झाड़ियों में भी घोंसला बनाती है, लेकिन मनुष्य उन्हें भी काटता छांटता जा रहा है। वह बबूल, कनेर, नींबू, अमरूद, अनार, मेहंदी, बांस, चांदनी आदि पेड़ों को पसंद करती है। पर अब या तो इन्हें लगाने के लिए जगह नहीं बची है या इतना सब सोचने की हमारे पास फुर्सत नहीं है।
निशानेबाजी की वजह से ये चिड़िया सर्वाधिक शिकार होती पाई गई हैं। इनकी घटती संख्या को देखते हुए 2010 से हर वर्ष 20 मार्च को दुनिया में विश्व गौरैया दिवस मनाने की शुरुआत की गई। गौरैया संरक्षण व गौरैया बचाओ अभियान के तहत वर्ष 2012 में इसे दिल्ली और वर्ष 2013 में इसे बिहार का राजकीय पक्षी घोषित किया गया। इन प्यारी चिड़ियों को पुराने मकानों की छतों की बल्लियों में अपना घर बनाकर रहते हुए देखा गया है, लेकिन आज आधुनिक सुविधाओं के लिए हम लोगों ने अपने घरों को कंक्रीट के मकानों में तब्दील कर अपना आसरा तो आधुनिक कर लिया, लेकिन इनका आशियाना उजाड़ दिया। मोबाइल फ़ोन या टावरों से निकलने वाली रेडिएशन चिड़ियों के बच्चों की मृत्यु के कारण बन रहे हैं। साथ ही हमारे द्वारा पाले जाने वाले जानवर इनका शिकार भी करते हैं। यह आज हम सबके लिए एक बहुत बड़ा सवाल बन गया है कि यदि इस नन्ही चिड़िया के विनाश के सारे कारण हम मनुष्य हैं तो क्यों न कुछ ऐसा कार्य करें जिससे इन्हें दोबारा जीवन देने में सहायक हो और इनकी संख्या अधिक से अधिक बढ़ सके। हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि इस संसार में प्रकृति द्वारा प्रदत्त सभी जीव जंतुओं का वातावरण को संतुलित बनाए रखने में कोई न कोई भूमिका होती है। इनमें से किसी का भी विलुप्त होना इस धरती के जीवन चक्र के लिए खतरनाक संकेत हो सकता है। इस छोटे से पक्षी का भी इस प्रकृति में योगदान है, जिसे बचाना हम सबका कर्तव्य है। ओ गौरैया, वापस आ जा, करेंगे हम कुछ ऐसा, हर घर आँगन में फुदक सको तुम पहले सा। विशेषज्ञों और पर्यावरणविदों की माने तो गौरैया के विलुप्त होने की मुख्य वजह आधुनिकीकरण के साइड इफ़ेक्ट्स ही हैं। जैसे शहरों में छोटे पौधे, घास और हरियाली की कमी की वजह से कीड़े, जो गौरैया का मुख्य आहार है, उसकी कमी होना, शहरी इलाकों में पेड़ की कमी के कारण घोंसलों पर संकट आना, इमारतों के ढांचों में आ रहे परिवर्तन की वजह से गौरैया का घरों में घोंसला न बना पाना, मोबाइल टावरों से निकलने वाले इलेक्ट्रोमैग्नेटिक तरंगों में वृद्धि होना, अनाजों के रख रखाव के तरीके में बदलाव के कारण भी गौरैया के आहार में कमी की एक मुख्य वजह है। कीटनाशक का लगातार बढ़ता प्रयोग होना, शहर में गाड़ियों और अन्य वजहों से लगातार शोर का बढ़ना, जिसे गौरैया बर्दाश्त नहीं कर पाती है।
अब प्रश्न ये उठता है, हम गौरैया को क्यों बचाएं? इस सवाल का जवाब केवल इंसानियत नहीं है। गौरैया का कम या विलुप्त होना इस बात का संकेत है कि हमारे आसपास के पर्यावरण में कोई भारी गड़बड़ चल रही है, जिसका खामियाजा हमें आज नहीं तो कल भुगतना ही पड़ेगा। हमारी छोटी सी कोशिश गौरैया को जीवन दान दे सकती है। सबसे पहली बात कि अगर वो हमारे घर में घोंसला बनाए तो उसे बनाने दें। हम नियमित रूप से अपने आंगन, खिड़कियों और घर की बाहरी दीवारों पर उसके लिए दाना पानी रखें, क्योंकि गर्मियों में न जाने कितनी गौरैया प्यास से मर जाती हैं। इसके अलावा उनके लिए कृत्रिम घर बनाना भी बहुत आसान है और उसमें खर्च भी न के बराबर होता है। जूतों के डिब्बों, प्लास्टिक की बड़ी बोतलों और मटकियों में छेद करके इनका घर बनाकर हम इन्हें उचित स्थानों पर लगा सकते हैं, जहाँ पर चिड़िया आकर रह सकती हैं। तो चलें, आज हम लोग आवाज़ लगाते हैं अपनी उस गौरैया को यह कहते हुए, ओ गौरैया वापस आजा, करेंगे हम कुछ ऐसा, हर घर आंगन में फुदक सको तुम पहले जैसा। ओ गौरैया वापस आजा, करेंगे हम कुछ ऐसा, हर घर आंगन में फुदक सको तुम पहले जैसा।